हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोकल जेसन फाइल से डेटा निकालने वाले हैं। तो अभी तक जब हम एपीआईज की बात कर रहे थे तो हम एपीआईज में जो जेसन डेटा निकालते थे एपीआई से, तो हम उसे बोलते थे कि हम लाइव डेटा निकाल रहे हैं एपीआई से, ठीक है। बट अगर हम बात करें कि लोकल डेटा है ना, जेसन फाइल अगर आप डायरेक्टली अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐड करते हो, है ना, जैसे मल्टीपल केसेस में हम जेसन फाइल ऐड करते हैं, जैसे कि हमारा कुछ लोकल डेटा, जैसे कंट्रीज होती है, हमारी स्टेट होती है, इस तरीके की और भी बहुत तरीके का जेसन डेटा हो सकता है जिसे हम डॉट जेएस फाइल में सेव ना करके डॉट जेसन फाइल के अंदर सेव कर रहे हैं, ठीक है। तो हम उस डेटा को कैसे फेच कर सकते हैं वो इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, छोटा सा वीडियो होगा, बट ये जानकारी जो है वो काम की है, ठीक है। तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो मान लो मैंने अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक फाइल यहाँ पे ऐड कर रखी है जिसका नाम है कंट्रीज डॉट जेसन, जिसके अंदर सारी कंट्रीज हैं, उनके कुछ कोड हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये फाइल है जिसके अंदर सारा डेटा है और मैंने इसको एक जेसन एरे मैंने इस फाइल के अंदर डायरेक्टली डाल दिया, कोई भी वेरिएबल यूज नहीं किया है, कुछ भी यूज नहीं किया, डायरेक्टली मैंने जेसन एरे को इस फाइल के अंदर पेश कर दिया है जिसका नाम है कंट्रीज डॉट जेसन, ठीक है। अब मैं इस जेसन फाइल से अपने स्क्रीन के अंदर डेटा फेच करने वाला हूं, है ना, इस स्क्रीन के अंदर। तो यहाँ पे जो स्क्रीन है वो ये है। तो हम इस जेसन फाइल से डेटा कैसे निकालेंगे? पहला जो स्टेप होता है कि हमें क्या करना पड़ता है, इस फाइल को इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट लिखा और मैं इस फाइल को इंपोर्ट करने के लिए नाम में कुछ भी दे सकता हूँ। जैसे मान लो मैंने दिया कंट्रीज डेटा, कंट्रीज डेटा, और इसे कैसे करेंगे, फ्रॉम जो भी हमारी जेसन फाइल है उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर दो, उसको यहाँ पे मेंशन कर दो। जैसे मान लो मेरा कंट्रीज डॉट जेसन है, तो यहाँ पे हम जाएंगे, हमें यहाँ पे मिल जाएगा कंट्रीज डॉट जेसन इस तरीके से, ठीक है। अब इस कंट्रीज डेटा के अंदर जो भी हमारा जेसन एरे है वो हमें मिल जाएगा, ठीक है। अब पता कैसे करेंगे कि मिला कि नहीं मिला, तो यहाँ देखो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कंसोल कर सकते हो आप, कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर कंट्रीज डेटा को हम कर सकते हैं कंसोल। तो यहाँ पे अब जब देखोगे इसको हम सेव करेंगे तो यहाँ पे देखो ये डेटा हमारे पास आ रहा है, ठीक है, पूरा एरे आ रहा है, जेसन एरे हमारा। अब इस जेसन एरे को आप चाहो तो अपनी स्टेट में सेव कर सकते हो। क्यों, अगर मान लो आपको कोई ऐसे टास्क करने इसके अंदर सेलेक्ट, मल्टीपल सिलेक्शन या कुछ इस तरीके की चीजें करनी, तो आप क्या करोगे, इसको स्टेट के अंदर डेटा को डाल दो, ठीक है, जिससे आप स्टेट के अंदर चेंजेस कर सको और रिफ्लेक्ट कर सको चेंजेस को, ठीक है। अगर आपको ऐसा कुछ भी टास्क नहीं करना, सिंपली लिस्ट करानी है, तो सिंपली लिस्ट के लिए क्या कर सकते हो आप, इस, इस डेटा को फ्लैट लिस्ट के अंदर यूज कर सकते हो, या फिर इस डेटा को आप कहीं कहीं भी यूज कर सकते हो, जैसे स्क्रॉल व्यू के साथ विद यूजिंग मैप, है ना। तो कैसे करना, फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, स्क्रॉल व्यू के अंदर मान लो इस डेटा को मैं लिस्ट करा रहा हूँ, तो स्क्रॉल व्यू मैंने ले लिया और यहाँ पे मैंने कोड लिखा कंट्रीज डॉट डेटा डॉट मैप, और मैं इसके अंदर क्या करता हूँ, इसको मुझे नॉर्मल लिस्टिंग कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या करा, रिटर्न करा और रिटर्न में मैंने यहाँ पे एक व्यू लगा दिया। इस व्यू को मान लो मैंने स्टाइल विड्थ दे दी मैंने हंड्रेड परसेंट और हाइट दे दी मैंने फिफ्टी, ठीक है। फ्लैक्स डायरेक्शन मैंने दे दिया रो और जस्टिफाई कंटेंट मैंने दे दिया स्पेस बिटवीन। इसके बीच में दो टेक्स्ट हम डालने वाले, पहला टेक्स्ट होगा आइटम डॉट नेम जिसके अंदर कंट्री का नाम होगा, ठीक है। दूसरा टेक्स्ट होगा जिसमें हम डालेंगे आइटम डॉट कोड, ठीक है। इसको सेव हम करेंगे तो सेव करने के बाद देखेंगे कि यहाँ पे देखो ये लेफ्ट साइड में नेम आ रहे हैं, राइट साइड में इनके कोड आ रहे हैं, ठीक है। अब हमने ईजिली लोकल जेसन फाइल को हमने एक्सेस कर लिया और उसका डेटा हम डिस्प्ले करा रहे हैं, ठीक है। और पैडिंग लेफ्ट में ट्वेंटी दे दूंगा और पैडिंग राइट ट्वेंटी, तो यहाँ पे बस मेरा ये डेटा यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, लोकल जेसन फाइल को एक्सेस कर सकते हैं और उसके अंदर का जो भी डेटा है उसे डिस्प्ले करा सकते हैं, ठीक है। मतलब बहुत काम का है ये, ये नॉलेज, ठीक है। तो फिर अगर वीडियो अच्छा लगा है तो अभी अभी लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।